नमस्कार रमावतार द्वारा आपका स्वागत है लेखा सास्तर कक्सा बारा अध्याय दो नए साजेदार का परवेश पर्षन एक से पचास साजेदारी फ्रम का पुनर गठन नए साजेदार का परवेश नए लावी आजन अनपात वे त्याग अनपात की गड़ना करना और परसन एक साजेदारी फरम का पुनर गठन क्या होता है उत्तर साजेदारों के मद्दे विद्यमान समझोते में किसी परकार का परिवर्तन साजेदारी फरम का पुनर गठन करिलाता है परसन दो साजेदारी फरम का पुनर गठन किन प्रिश्थितियों में हो सकता है उत्तर ए नए साजेदार के परवेश पर बै वर्तमान साजेदारों के मद्दे लावियाजन अनुपात में परिवर्तन होने पर से वर्तमान साजेदार के अवकास गरण पर दै साजेदार की मर् परवेश का क्या अर्थ है उत्तर साजेदारी के वेवसाय में नए सदस्य का स्वामे के रूप में परवेश करना और साजेदारों की संकियों में वर्थी होना पर्षन चार, नय साजेदार का पर्वेज़ कब हो सकता है? उत्तर, वर्तमान साजेदारों की सहमेती से यह सा समभव है पर्षन पाँच, एक विक्ती फरमद्वारा किये गए समस्तकारियों के लिए कब उत्तरदाई हो जाता है? उत्तर, साजेदार बनने के बाद परसन 6 नए साजेदार को कौन से दो अधिकार प्राप्त होते हैं उत्तर एक फरम की संपतियों में इस्सा प्राप्त करने का अधिकार और दो फरम के भावी लाबों में इस्सा प्राप्त करने का अधिकार प्रस्न शाथ फरम की संपतियों में इस्सा प्राप्त करने के लिए नया साजेदार जो दनराशी लाता है उसे क्या कहते हैं उत्तर उसे पुंजी कहते हैं परसन आठ भावी लाबों में इसा प्राप्त करने के लिए नया साज़ेदार जो जनरासी लाता है उसे क्या कहते हैं उत्तर उसे ख्याती कहते हैं पर्शन नो नए साज़ेदार के परवेश पर कौन से मुख्य समायोजन होते हैं उत्तर एक लाभी आजन अनुपात की गड़ना दो त्याग अनुपात की गड़ना तीन ख्याती का मुल्यांकन वले खांकन चार संपतियों का पूर्णर मुल्यांकन वले खांकन पाँच संचय एवित्रित लाबों में आनियों का समायोजन और छे पूंजी का समायोजन परसंदस नया लाव याजन अनुपात क्या है उत्तर नया साजेदार सहीत सभी साजेदार जिस अनुपात में फर्म के भावी लाबों को आपस में बाढ़ते हैं उसे नया लाव याजन अनुपात कहते हैं परसंद ग्यारा नया साजेदार अपने लाब का इस्सा किसे प्राप्त करता है उत्तर पुराने साजेदारों से प्रश्न बारा नए लाब व्याजन की गणना क्यों की जाती है उत्तर नए साजेदार अपने लाब का इस्सा पुराने साजेदारों से प्राप्त करता है इस कारण उनका लाब व्याजन अनुपात परिवर्तित हो जाता है अतर नए लाब याजन अनुपात की गढ़ना की जाती है परसंद तेरा त्याग का अनुपात किसे कहते हैं उत्तर नए साजेदार के परवेश पर फूरे नए साजेदार अपने लाब के इससे का जिस अनुपात में त्याग करते हैं उसे त्याग का अनुपात कहते हैं परसन चोदा नए साजेदार के प्रियोश फर खाती का बंटवारा किस तरह होता है उत्तर खाती का बंटवारा त्याग अनुपात में होता है परसन पंद्रा त्याग अनुपात के से ज्याद करते हैं उत्तर त्याग अनुपात बराबर पुराना लाव याजन अनुपात बाकी नया लाव याजन अनुपात प्रशन सोडा नया लाव याजन अनुपात किस फरकार ग्याद करते हैं उत्तर नया लाव याजन अनुपात बराबर पुराना लाव याजन अनुपात बाकी त्याग अनुपात पर्षन सत्रा जब नए साजेदार का इसा दिया गया हो वह पुराने साजेदार के त्याग का विवरन नए हो तो त्याग अनुपात क्या होगा उत्तर पुराना लाविवाजन अनुपात ही त्याग अनुपात होगा पर्षन अठारा जिसका वर्णन करना सरल है लेकिन परिवासा देना कठिन है एसी अद्रेस से व्यावशाई शक्ति का नाम क्या है उत्तर ख्याती पर्षन गुनीस वे कौन सी आकर्षन शक्ति है जो व्यावशाई में ग्रायक को लाती है उत्तर ख्याती 20. व्यवसाय का मोध्रिक मुल्यांकन क्या है उत्तर ख्याती 21. लाड एलन के अनुसार ख्याती क्या है उत्तर ख्याती इस संभावना के अतिरिक ताओर कुछ नहीं है कि पुराने ग्रहिक पुराने इस्तान को ही चुनते है परस्न बाइस ल़र्ड लिंडले के अनुसार ख्याती क्या है? उत्तर ख्याती समंदों तथा परसिद्धी से होने वाला लाब है परस्न तेईस ख्yाती की विशेशता है? उत्तर आई ख्याती विवसाई की एद्रेश से सकती है लिय ये एक मुल्यवान संपती है से यह अधिक लाब अरजन करने में सायक होती है दे यह एक ऐसी सकती है जो ग्रायक को उसके पुराने इस्तान पर लाती है और ई इसका मुले परिवर्टित होता रहता है परसंद चोईस क्याती के मुलेंगन को परवाइद करने वाले तत्व कौन कौन से हैं उत्तर एक व्यवसाय का सुईदा जनकिस्तान दो परवंद की कुसलता तीन व्यवसाय की दिर गकाले नवदी चार वस्तु की परवर्थी पांच लाइसेंस का होना छे एक आधिकार साथ जोक्रिम की मात्रा आठ लाबों की परवर्थी नो भावी परतिस परदा दस पुन्ज की मात्रा और ग्यारा उत्पाद की किस्म है पर्सन पच्चीस ख्याती के मुल्यांकन की आवशक्ता कब होती है उत्तर जब एक नया साजेदार प्रवेश करता है दो जब वर्त्मान साजेदारों के मद्दे लाव याजन अनुपात में परिवर्तन होता है तीन जब कोई सा परिवर्तन होता है पर्सन 26 ख्याती कितने परकार की होती है उत्तर दो परकार की एक क्रिय की गई ख्याती और दो स्वे अर्जित ख्याती पर्शन 27 किसी वेवशाय को क्रिये करते समय यदि क्रिये परतिफल वेवशाय की सुद्ध संपतियों के मुले से अधिक है तो ये आधिक के क्या कहलाता है उत्र करिये की गई ख्याती कहलाती है पर्शन 28 करिये की गई ख्याती कब उत्पन होती है उत्तर ये किसी व्यावशाई को करिये करने पर उत्पन होती है पर्शन गुन्टीस करिये की गई ख्याती का लेखा फुस्तकों में क्यों किया जाता है क्यों कि इसके लिए पर्तिफल का भुगतान किया गया है परशन तीस चिठे में ख्याती को किस रूप में दिखाया जाता है उत्तर संपति के रूप में दिखाया जाता है परशन 31 एक व्यावशाईक सहंस्ता के अच्छे समन्दो और यस का मुल्ले जो व्यावशाई में स्रिजित किया जाता है उसे क्या कहते हैं उत्तर उसे स्वय अरजित ख्याती कहते हैं परशन 32 क्या स्वय अरजित ख्याती का लेखा पुस्तकों में किया जाता है उत्तर नहीं इसका लेखा फुस्तकों में नहीं किया जाता है परसन तेईस स्वेयरजित ख्याती के मुल्यांकन के आवशक्ता कब होती है उत्तर फनव के पुनर गठन के समय परसन चोतिस ख्याती की परकरती कौन कौन सी है उत्तर एक सेंस्ता अगत ख्याती या बिल्ली के सभावाली ख्याती दो व्यक्तिकत ख्याती या कुत्ते के सभावाली ख्याती और तीन आकस्मी गटना समंदी ख्याती या इक्चुय के सभावाली ख्याती प्रशन 35 ऐसी ख्याती जो सैंस्ता के नाम अच्छी प्रतिष्टा वो अपने माल की प्रसिद्धी के कारण बनी है उसे कौन सी ख्याती कहते हैं उत्तर सैंस्ता अगत ख्याती या बिल्ली के सवाव वाली ख्याती पर्शन 36 सैंस्ता के स्वामी के परव्यरतन का जिस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता हुए कौन सी ख्याती है उत्तर सैंस्ता अगत या बिल्ली के सवाव वाली ख्याती सबसे अधिक मुल्ले वाली ख्याती कौन ची है उत्तर संस्तागत या बिल्ली के सब्वा वाली ख्याती संस्तागत ख्याती को बिल्ली के सब्वा वाली ख्याती क्यों कहते हैं। परसन चालीज व्यवसाई का मालिक के चले जाने पर भी उसके साथ सली जाती है उसे कौन सी ख्याती कहती है उत्तर उसे व्यवसाई का मालिक के चले जाने पर भी उसके साथ सली जाती है उसे कौन सी ख्याती कहती है उत्तर उसे व्यवसाई का मालिक के चले जाने पर भी उसके जाता है ग्राग भी वहीं चले जाते हैं उसे कौन सी ख्याती कहते हैं उत्तर उसे कुत्ते के सवाव वाली ख्याती कहते हैं जो हमेशा अपने स्वामी के साथ रहती है परशन 42, सैंस दागत ख्याती से किस ख्याती का मुल्ले कम रहता है उत्तर व्यक्तिकत ख्याती का मुल्ले कम रहता है परशन 43, पेसे वाले व्यवसाय जैसे चिकित्सक, लेखाकार, कानूनी सलाकार, वकील इत्यादी में होने वाली ख्याती कौन सी है उत्तर व्यक्तिगत ख्याती परशन चर्मारिस एसे व्यविशाय जिन की ख्याती स्तिर नहीं रहती है कौन सी ख्याती कहलाती है उत्तर आकस्मी घटना समंदी ख्याती कहलाती है परशन 45 जिस ख्याती का मुल्य छोटी बड़ी घटना के साथ घटिया बढ़ जाता है उसे कौन सी ख्याती कहते हैं उत्तर आकस्मी घटना समंदी या चुए के सभावाली ख्याती परशन 46 किसी विशेश दुकान थ्वा किसी विशेश व्यक्ती से ग्राहकों का लगाव नहीं होता है वह जिसका मुल्य सबसे कम होता है उसे कौन सी ख्याती कहते हैं उत्तर चुए के सभावाली या आकस्मी घटना समंदी ख्याती परशन 47 जो ग्राहक बार बार एक दुकान या विक्ती के पास नहीं जाता है उसका सभाव के सामाना गया है उत्तर चुए जैसा जो नए स्वामी भक्त होता है और नए इस्तान भक्त उसका सभाव आकस्मिक होता है परशन 48 एसा ग्राहक जो पुराने विक्ती से लगाव रखता है सभावत है उसके साथ ही रहते हैं उन्हें कैसा माना जाता है उत्तर विक्तिगत माना जाता है पर्शन गुंचास एसे ग्रैक जो स्वामी के बदल जाने पर भी उसी दुकान पर जाते हैं एसे ग्राओं का शवाब आना गया है उत्तर बिल्ली जेसा जो स्वामी के चले जाने पर भी अपना घर नहीं छोड़ती है परसन पच्चास आप आईने के सामने दिन में कितनी बार जाते हैं उत्तर कम से कम पांच बार दर्पन के सामने जाता हूँ बटूक धन्यवाद